सब्सक्राइबर कैसे बढ़ते हैं सबसे बड़ा कोशन दोस्तों यही है कि सब्सक्राइबर कैसे बढ़ते हैं अब सब्सक्राइबर कोई पेड़ में तो लगे नहीं कि ऐसे सब्सक्राइबर बढ़े आएंगे सब्सक्राइबर तब बढ़ेंगे जब आपके चनल पे व्यूज आएंगे वीडियो पे व्यूज आएंगे तब ही सब्सक्राइबर बढ़ेंगे भाई सिंपल सी बात है ठीक है अब व्यूज कैसे आएंगे भाई यह भी एक question है कि views कैसे आएंगे views तब आएंगे जब योटूब आपकी वीडियो का impression लोगों के सामने भीज़ेगा browse feature में डालेगा impression suggest करेगा अब YouTube हमारे वीडियो को browse feature में डालेगा ठीक है तब कैसे डालेगा भाई भाई फ्राब browse feature या suggestion में क्यों आएगी तुकि आपके वीडियो के performance अच्छी होगी और अच्छा होगा अपने match करके डाला होगा तो उसी वीडियो के recommendation या फिर browse feature में जो उस type के channel देखते होंगे वहाँ पर वो suggest करेगा अब वहाँ पर चले ठीक है इंप्रिशन भी बेज़ दिया YouTube में अब भाई सबसे last question की भाई अब उसमें click on करेगा click on करेगा वो कौन करेगा audience करेगी लोग करेगी जिनके सामने video जाएगा अब वहाँ पर वो आपकी video पर click क्यों करेगी सबसे बड़ा question भाई आपके video में ऐसा क्या है वो आपके video को click करेगी पर यह ऐसे थोजी ना वीडियो के पहले तो option ही है कि ना वीडियो के पहले से बिना click किये वो अंदर तो आएज नहीं जाएगा आपने क्या बताए वीडियो में तो देख नहीं लेगा तो अब वो आपके video में click क्यों करेंगे click तब करेंगे जब आपका thumbnail अच्छा होगा आपका title अच्छा होगा guys समझ गे आखिर मैं आज आपको क्या बताना वाला हूँ कि जो thumbnail होता है यह most important होता है हमारे YouTube चानल को grow कराने में guys देखिए मैं ज़्यादा बड़ी बात नहीं करूँ है guys मैं आपको बता देता हूँ कि आखिर जितने भी subscribers वोर्स टाइम आपके views यह सभी depend करते हैं आपके thumbnail पर सबसे पहले आपका focus thumbnail होगा ठीक है अब जब तक देखे कुछ भी आप वीडियो कितना भी अच्छा बना लो भाई अंदर आपने बहुत अच्छी जानकारी देली बहुत अच्छी सूट बूट करके बैठा हो camera बहुत अच्छा है setup बहुत background अच्छा है चले बहुत अच्छी अपका वीडियो बहुत अच्छा है अच्छी कॉल्टी में आपका अपने वीडियो बना लिया अच्छी location पर जाके लेकिन भाई रहे आपने thumbnail में hug दिया thumbnail आपने अच्छा नहीं बनाया माली जे आपके वीडियो YouTube recommend कर दिया आपका वीडियो बहुत अच्छा आ गया चलिए माली आपने share कर दिया आपने दोस्तों तक यारों तक अपने फ्रेंडों में तो वहाँ से थोड़ा बहुत views मिले गया आपको थोड़ा बहुत अच्छा अच्छा लोगों तक जो उसी टाइप के channel देखते है वहाँ पर उसने recommend कर दिया उसने suggest कर दिया ब्राव feature में डाल दिया अब वहाँ पर वो आपके वीडियो में क्यों click करेंगे वह audience क्यों click करेगी वहाँ पर आपका वीडियो तो पहले देख यह नहीं पहले क्या देखेगी आपका thumbnail क्या thumbnail और आपका title फिक है देखो लोग thumbnail भी देखते हैं title भी देखते है title भी परढ़ सकते हैं लेकिन तū title और thumbnail main हो जाता है सबसे पहले thumbnail ठीक है title तो आपका वुडियो के recommendation में वर बाव सुचर recommendation में लाने में help करता है लेकिन thumbnail जो होता है यह होता है व्यूज लाने का सब्सक्राइबर बनाने का तरीका दोस्तो बास समझ गे तब जाके ओडियंस आपके वुडियो पे क्लिक करेगी जब तक आपका थंबल अच्छा नहीं होगा गाईस तो वही आज मैं आपको बताने वाला हो कि आखिर आपको थंबल कैसे बनाना है यह आज मैं आपको बताँगो आखिर मैं अपने थंबल कैसे बनाता हूं काफी सारे लोग पुछते हैं यह आप कैसे बनाते हो थंबल अब थंबल कैसे बनेगा यह भी बड़ा कोश्चन है यह आप सीख सकते हो थम्नल बनाना अब आगी यह आप कैसे चलाएंगे आप ये भी बड़ा कोश्चन है आपको आता नहीं आप नए यूटूबर हो यूटूबर काम कर रहे हो लेकिन आपको थम्नल बनाना नहीं आता तो गाइस आज मैं आपको यही सब बताने वाला हूँ कि आ आपको पहले चलूब लेकिन आपके आगे का फोकस अच्छा नहीं हुआ न तो लोग दूर से भग जाते ही यह अपने गवर कि आप आप ऐसे नहीं कि कोई भी आप ये जानते हैं ये पिक्षल एम मैं इसी एप से बनाता हूँ थंणल बनाता हूँ कुछ भी नहीं करता हूँ लेकिन इसे में क्या करता हूँ थोड़ा दिमाख लगाता हूँ आपने ब्लोगिंग चैनल है कुकिंग का कैसा भी है ठीक है अब वहाँ पर अगर आप इमेज लगाते ही थमनल बनाते ही तो वहाँ पर आपको रेपरिजन करना होता है अखिर आपको डैरेक्ट आप चीज़े दिखा नहीं सकते हैं देखो थमनल जो होता है फस्ट इंप्रसन आपके विडियो को इस्कॉल कर देंगे फिर आपके ओन देखेगा कोई नहीं देखेगा यूटूब को को कि लगएगा कि भाईयम मैंने 150 लोगों को आपके इम्परेशन भेजा है और वहाँ पर लोगोंने क्लिक ही नहीं किया क्योंकि आपका थमनल अच्छा नहीं गया है ठीक है अब देखिए यह नहीं कि यारों रिष्टेदारों में आपने भेज दिया वीडियो वहां से लोग क्लिक कर देंगे वो तो भाई है देख लिए आपके फोर्स करने पे शेयर करने पे वहां से वीज आगे आपको इंप्रेशन भी बहुत अच्छा दिख रहा है क्यों आपके नए ओडियंस जो है जो नहीं आपके वीडियो अभी तक नहीं देखी है लेकिन उनको आप कितना हद तक अपने अट्रैक कर रहा है अपने थमनल से ठीक है आपके रिस्तेदार दोस्त वगरा तो आपके देख लेंगे जो सब्सक्राब हैसे हो तो देखी लेंगे आ नए ओडियंस से वो आपके वीडियो तक अब तक आएगी यह चीज़े मैंने भी किया गाइस ठीक है चैनल पर अपने थमनल को क्लिक बिर बनाने की कोशिज करिए अप क्लिक बिर यह नहीं कि अपने थमनल कुछ आओ थोड़ा सा आपको उसी से मैच करना अब डिरेक्ट च समझ जाएगा अगर उसने वीडियो देखी भी होगी पहले किसी की तो वो उसकी स्किप कर देगा यह तो मैं जानता हूँ पहले भी देख चुका हूँ लेकिन आपको उसी वीडियो को बले उसने पहले देख लिये लेकिन आपको उस पर क्लिक कराना है तो आपको थोड़ा पर आना चाहते हैं तो फोकस जरूर करना यह मैं आपको बता रहा हूं और आप मेरे चनल पर भी जा के देख सकते हैं आप देखें यह इंटरनेट है यहां पर आप कैसे ग्रो होते ही यह नहीं मैटर करता है आप कितनी जल्दी उपर जाते ही यह मैटर करता है आपको यह नही करनी है किसी कोई आपको बताएगा नहीं मैं आपको फिर भी बता रहा हूँ फिर भी आपको सिखा रहा हूँ ठीक है तो आपको यह चीजे करनी है अब थम्ने बनाने में आपको सोचना है ऐसे नहीं कि कोई भी ऐसे हवा हवाई में बैठ गए अरे अच्छा यह करना है ठीक ह फोटो डिर्रेक्ट लगा दिया हमने कोई नहीं हम ब्लॉग बना रहे हैं ठीडा लिग दिया बाई ब्लॉग आप बना रहे हो मुझे पता मॉइफ ब्लॉग लिग दिया अपनी फोटो लगा दी हाथ जोड दिया लेकिन अच्छिव है लोग क्यों क्लिक करें आपको कुछ ऐ आपको बताता हूँ, सोचाता हूँ, सोचिए इस चीज को, कि दिमाग से आपको सोचना है, अब कोई भी Thumbnail बनाने से पहले यह ने कि जल्दवाजी करनी है, मैं जो भी Thumbnail बनाता हूँ, पहले सोचता हूँ बैड के, कि आखिर मैं इस जो टॉपिक है, इसको मैं किस तरीक के सारी चीज़ ऐसे होती है, कि अगर आप एक स्टोरी है, मालीजी कि एक book है ठीक है एक paper है, पुरा seen story लिखी हुई है ठीक है, एक कहानी है लेकिन अगर आप एक picture दिखा दखते है ठीक है आपको एक picture दिखा दिखा दी जाए वो इसी story की पूरी picture बना जाए तो आप सिर्फ पिक्चर देखके जाए कि आखी ये स्टोरी कैसी होगी बास समझ गए ठीक इसे पेकार आपको पढ़ने की जुरूत नहीं पढ़ेगी इसी पेकार आपको वीडियो में वीडियो के ऊपर जो थनल होता है वहाँ पर आपको पिक्चर कैसे किया जाता है वो मैं आपको बताऊंगा आपको कुछ नहीं करना जैसे मैं करता हूँ वैसे आपको करना है और थंडेल बनाने के लिए जो भी बता रहे हूं ज्यादा चीजे नहीं मैं आप यूज़ करता हूं पिक्सल लैब अभी इस अप्रीकेशन को आप आपको इंटरेट से यहांपर आदिख सकते हैं आपको क्या करना है background डाउलोड कर लेना तो high background लेकिन आपको अल्रेडि बाहर से background डाउलोड कर लेना है कुछ background वगईरा, कुछ sticker वगारा, subscriber वगारा, ऐसे वगारा, जैसा भी आपका thumbnail है, ठीके, अब वैसे आपको download कर लेना, चलिए, अब मैं आपको mobile screen में बताता हूँ, कि आखिर मैं thumbnail कैसे बनाता हूँ, और जो मैंने कल thumbnail बनाया था, वो मैंने कैसे बनाया था, सोचा क्या था, ठीके, तो वो जै मैं आपको बताऊँगा, ठीके, तो वीडियो थोड़ा लंबी हो सकती ही, लेकिन सीखनेयों को बहुत कुछ मिलने वाला गाईज, चलिए वीडियो को start करते हैं, मैं हूँ अंसुम हो रहा, वीडियो पसंद आया, तो वीडियो को like करना, चैनल पे नए हैं, तो थोड़ pixel lab application, ठीके, picture editor, ठीके, तो इसको मैं download करता हूँ, ठीके, play store से आपको मिल जाता है, आप देख सकती ही, कुछ इस तरीके से मैंने thumbnail बनाया हुआ, ठीके, अब देखिए guys, यहाँ पर यह thumbnail कैसे बनाया गया है, ठीके, यहाँ पर देख सकते हैं, सारी इमेज अलग लग लग ल देता हूँ, ठीके, सारी चीज़े यहीं पर मैं यहीं से edit करता हूँ, यहीं से लगाता हूँ, ठीके, अब मैं इसे back चला जाता हूँ, यह देखिए, back गया, तो यह सारी चीज़े आ गई, अब देखिए, यहाँ पर सारी यह png image है, यह देखिए, मैं आपको दिखा देता अब मैं आपको डिखाता हूं कि कैसे मैं इस App को vailleuse करता हूँ और कैसे आपको यूजज deposited आप एफ यूज़ करेंगे ठीक है तो आपको क्या करना है यहां पर यूज करेंगे त्यू आप निचे जाना है आपको कुछ नहीं करना है अब देखिए यहाँ पर color का option है अब यहाँ पर देखेंगे color अब ये background color है ये देखिए मालली जी color रखना चाहते हैं तो आप यहाँ से select कर लेंगे अब और भी color चाहते हैं gradient करना चाहते है mix color यह देखे कुछ इस तरीके से, तो यह भी color आप सेलेक कर सकते हैं, तो यह तो आपको उपपर depend करता है, तो यहाँ पर मैं कुछ इस तरीके select कर लेता हूँ color, अब यहाँ पर मैं इसे edit कर दूँ, अब माली जिए यहाँ पर आपको कोई image लगा नहीं है, PNG image लगा नहीं, अप जैसा भी आप लगाना चाहें, अपने हिसाब से आप कर सकते हैं, ठीक है, सर्किल में लेना चाहें, सर्किल में लगा सकते हैं, तो यह तो आपको उपर डेपन करता है, आप कैसा चाहते हैं, ठीक है, तो अपने हिसाब से आप ले लेंगे, और इसके बाद आप इसे एड कर द और यहां से picture को और भी color ये देखिए, colorful बना सकते ही, और भी इसको आप ऐसे करके बढ़ा, छोटा बढ़ा कर सकते ही, ठीक है, तो इसके image को आप और भी अच्छे से context बढ़ा सकते ही, इसके बाल इसको lock कर देजे, lock कर देंगे तो यह आपकी image lock हो गई, यह देखिए, ठीक है अब यहां पर और भी, जैसे माली जी, और भी image add करनी है, जैसे मनोज भाई कि मैंने image ये थी, अब यहां पर मैंने add कर दिया, यह देखिए, यहां पर है, और यह ऐसे, तो यह अभी इधर है, तो अभी इसको क्या करना है, तो यहां पर click करूँगा, और यहां से मैं इसे ऐ कर देता हूं ठीक है देखो बेसिक चीज में आपको बता रहे हूं सोचना आपको ही पड़ेगा भाई मैं आपको हर चीज नहीं बता सकता हूं ठीक है अब मैं कोई भी image बनाने के लिए आपको क्या करना है माइपको बता तो जैसे को ये देखिए बन गई भाई, ये देखिए बन गई, इसको डाउनलोड कर लो, ये डाउनलोड हो गई आपकी, तो image चुटकियों है बन गई, तो इसका इस्तमाल कर लेना, और साथी साथ, जो भी आप डाउनलोड करना चाहते हैं, जैसे जो भी बटन चाहिए, कुछ भी चाहि तो मैं Google से ही image आपको use करना होता है, picture representation करना होता है, ठीक है guys, अब देखिए, माली जी यहाँ पर background है, background आपने यहाँ से select किया था, माली जी यह background आपको नहीं चाहिए, ठीक है, अब यह background नहीं अच्छा लगर आपको color ठीक है, तो अब आपको कोई और background करना है, तो आप स सकते हैं यहाँ से, ठीक है, जैसे माली जी यह download हो जाएगा, तो इसको आप लगा सकते हो, ठीक है, ऐसे मैंने काफी सारे download करके रखी है, जैसे माली जी मुझे background लगाना है, माली जी इमेज बन गई, background नहीं अच्छा लग रहा है, तो मैं beach वाले पे click करूँगा, यहाँ import पे जाओंगा, बाज समझना गवर से, ठीक है, अमाली जी इम्पोर्ट पे जाओंगा, मुझे यह वाला background अच्छा लगा, यह वाला select कर दिया, और इसको लगा दिया, अब यह देखिए, उपर आ गया, अब इसको पीछे ले जाना है, पीछे ले जाना है, पीछे ले जान चली गई, और इसके बाद यहां से इसको बढ़ा दो, और इसको पीछे सेट कर दो, यह देखिए, पीछे सेट हो गई, और इसके बाद इस इमेज को लॉग कर दो वाई, तो यह देखो, बन गया आपका thumbnail, ठीक है, आप जो कुछ लिखना है, आप लिखने में बहुत जाद अब देखे, यहां पर अब इसको क्या करने, यह सारे यहां पर फीचरस हैं, अब इनको आपको इस्ते Мाल करना पड़ेगा, ठीक है, अब यह को Formt Style जो ह contracts है, इसको पतला भी कर सकते हैं, इसको आइसे कर सकते हैं, तो यह आपके उपर डेपन करता हैं, आप ज़ेखे, Found Style ह अब font पे जाते हैं, कई सारे font आपको मिल जाते हैं, ठीक है, तो यहां से font वगर आप add कर सकते हैं, यह देखिए, ठीक है, तो काफी सारे font हैं, जो भी आपको पसंद आ जाता है, आप वो font यहां से select करेंगे, और इसके बाद से color आप selection करके, आप जिसे माली जाए, यह वाला यह देखिए, बन गया, अब इसे एक थोड़ा सा ज़्यादा भड़ा लग रहा है, ठीक है, तो sorry guys, थोड़ा ज़्यादा हो गया, तो मैं इसको यहां से क्या करता हूँ, यह यहां से हटा देता हूँ, ठीक है, अब यहां पर आ गया, और देखिए, यहां पर कई सारे features है, इस टोक लगा सकते हैं, मतलब border लगा सकते हैं, जिस भी color का लगाना चाहते हैं, ब्लैक का border लगा सकते हैं, यह देखिए, ठीक है, अब इसके shadow लगा दीजिए, जो भी color shadow यहां से on कर दीजिए, यह देखिए, shadow लग गई, shadow का color red, जो भी चाहिए आप लगा सकते हैं, यह द ओप लादा था था तो सारी चीजर आपको एड करनी पड़ेगी अब जो भाई потребibil में घृती है ठीक हे अब देखिए यह तो मैं टैश्ट आपको बता दी आ माली कोई Central लगाना आपको ठीक है तो यहहाँ से डेलीट करणा बीच में कलिक करना है स्टीकर को अपस्ण है और यह बबल देखो यह यह bubble मिल ले ना, यह bubble, यह mouth में बगलवा लगाना है, यह देखो, bubble भी आपको मिल लाई, यहाँ से bubble भी लगा सकते हैं, ऐसे rotate कर सकते हैं, इसको, यह देखिए, ठीक है, सारी चीज़े आपको मिल जाती, guys, यहीं से आप लिख भी सकते हो, यहाँ पर text जैसे करके, यहाँ से text करके, जो भी लिखोगे, high, ठीक है, high कर दिया, और यहाँ से आपने इसको यहाँ पर ले जाके, इसको आपके color, एपे click करके, आप यहाँ से, इसका, मैं इसी से बनाता हूँ, ठीक है, मैं इसी से हुआ था, आपको दिखाता हूँ, ठीक है, यह थोड़ा से add आगा, क्योंकि यह free application है, यह देखिए, अब यहाँ से, जो मैंने बनाया हुआ था, यह देखिए, यह वाला भी ऐसे ही बनाया गया है, यह देखिए, अलग इमेज है, यह भी देखो, अलग लगा हुआ है, यह भी देखो, अलग लगा हुआ है, यह भी seeing भी अलग लगी हुई है, यह YouTube भी लगा हुआ है, YouTube का logo मैंने YouTube, Google से डाउनलोड किया है, यह देखिए, यह सारे अलग लगे हूँ, ये देखिए, सारी चीजे अलग लगे हूँ, ये देखिए, समझ रहे हैं आप तो ये मैंने ऐसे ही बनाया गाईज ये देखो background लगा हुआ है, तो सारी चीजे मैंने ऐसे ही बनाया, इसी से बनाता हूँ, ये देखो हटा दिया मैंने पूरा तो अब देखो लग रहा है thumbnail नहीं लग रहा है ना यह देखो हड गया पूरा और इसके बाद मैं back करके आपको दिखाता हूँ यह देखिए back जैसे करूँगा पूरा अच्छा है जो पहले thumbnail ता पूरा आ जाएगा ठीक है अब यह देखो पूरा thumbnail आ यह देखो बन गया तो गई इसी तरीके से मैं thumbnail बनाता हूँ आपको बस color selection बहुत जारा जरूरी करता है दोस्तों यह color यह font color आपको बहुत ज्यादा matter कर जाता है इसे color ठीक है यह ऐसे करके आप thumbnail बनाएंगे और इसे आप यहाँ से save कर सकते यह save as image यहाँ पर क्लिक करके य size यहाँ से save कर लिजी यह आपके phone में save हो जाएगा gallery में और आप इसे gallery से देख भी सकते हो बास समझ गये यह आपके gallery में भी आ जाएगा guys तो इसी तरीके से मैं भी बनाता हूँ guys और देख सकते हैं यहाँ पर यह आपकी image आ जाएगी यह देखिए ठीक है तो यह से करके आ font style जो है यह दिखा देता हूँ आपको font वगरा यह आपको यहाँ पर यह काफी सारे font हैं जो हिंदी में यह देखिए काली सक्चाई ऐसे करके तो यह ऐसे करके change हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके जो font है यह आप Google पे search करके pixel lab font हिंदी font style यहाँ से आप download कर सकते हैं जैसे आ आप download कर लीजे ठीके, download करने के बाद आपको क्या करना होता है यहांसे मैं बता देता हूँ कैसे import करना होता हूँ ठीक है यही प्रॉबलम है सारी चीज़े एक ही बार में बता देता ऑँ जैसे मारली यह हमारी पर लगाना है तो यह font पे गए और my font पे गए अब यहां से आपको यह file यहां से click करके जहां पर आपने download किया वहां से आप select करके add कर देंगे तो वो file आ जाएगी यहां पर ठीके और वो front style भी आ जाएगा तो इसी तरीके से मैं thumbnail बनाता हूँ guys और कसम से कह रहा हूँ अगर आप ऐसे सीखना चाहते ही न तो ऐसे ही thumbnail बनाना इस app की link आपको description दे दूँगा मैं इसी app से बनाता हूँ guys इसी app से pixel lab से यह आपको मिल जाएगी तो इसे आप इसी से thumbnail बना सकते हैं आसा कर तो आपको वीडियो काफी पसंद आई होगी आपको suspense create करना है बस एक चीज़ समल लेना suspense create कर लिए आपने YouTube वीडियो में अपने thumbnail में तो आपके चैनल के सब्सक्राइबर आटोमिटिक बढ़ेंगे guys आपके जब तक वीडियो में क्लिक नहीं होगा तो थोड़ा सा प्यार और support देखे चैनल को subscribe जरू कर ले